हेलो एप्रीवान साशिकाल सार्यानू थोड़ा बहुत बहुत स्वागत अजदी क्लास आज आपा करें जा रहे हैं पंजाब स्कुल एड़केशन बोटी पंजवी क्लास थी पंज़ापी थी किताब पहली पुस्तक ते ओदे विच ओधा चौथा पार्ट शहीद उद्दम सि रेल्वेः फाटक दे इक चौंकेदार दा पुत्तर सी पचपन वेच ही उस दे माता-पिता देहांत हो गया सी इसलेई 5-6 साल दी उमर विच उसनों अमरे सर दे खालसा केंडरी यक्तीम खाने विच दाखल करवा बिता गया सी तो रहते दस्या गया है भी सरदार उत्दम स अचिंग रेल्वेः फाटक दे इक चौंकी तार जेड़े सी गे उना दे पुत्तर सी गे ते बचपन वेची उना दे माता-पिता देहांत हो गया सी मात मौत हो गयी सी जिसका ज़तों 5-6 साल दे हो तो उननों अमरे सर दे बेच दाखल करा देता गया सी एक यतीम खाना यत अचिए वेच अमरे सर शेहर उद्योगिक वपारिक अते विद्या दे खेत्रा विच बड़ी तरकी कार रिया सी इस तरकी दे नाल-नाल ओथों दे लोकां विच राजनितिक जागरती भी आरी सी जदो उदम सिंग स्कूल वीच पढ़ रही सी तां अम्रे सर विच जलिया व उद्दम सिंग ने आपड़ी अखी 500 वाद बंदयानों गोलिया नार पुन्ने हुए विख्या सी, उस्दे मन उते इस कतले आम दा बड़ा डूंगा असर होया, उस्दे मन उते इस गाल दा हमेशा पार रेंड लग पया, वो किसे ना किसे तरिके ना लेज दा बदला लेना च विख्या उदा सी, तैथे रसिया गया है भी उना दिना विजद उना नो यतीम खाने विच पड़ती गीता गया, उना दिना दे विच अम्रित सर दे विच उद्योगिक कैन दा मतलब वाकवाक कार खाने जड़े ने उखुलने शुरू हो गई सी, वापारिक यानी खरीद विच्छन दे संबंधित चीजां, नाल दी नाल विद्या दे खेतर दे विच पड़ाई लिखाई दे खेतर दे विच काफी तरक्की हो रही सी थे ए तरक्की जड़ी है उत्ते दे लोक इना पागा विच तरक्की दे के राजनीती विच वी उना दी जड़ी जड़ी कार रहे सि जङरुक हो रहे सी बहुत ज्यादा ते जदो उद्दम सिंग जी स्कूल वेज पाड़ रहे सि ता अब जहर जो जलिया वाला जड़ा हाजसा है घए खुणी साक्का झाली पत्तर देग वाराजिन जड़े तो देख के मन देख वत्ते ना बड़ा बार मतलब प्रभाः पर आप पर उस चीज था कटले आप दा उस मौत दा लोकाली ते ओ गालो ना दे जहन देविच हमेशा रही सी ते किसे ना किसे तरीके उना नू यह लागता था भी एंदे मेरे लोक मरेने भी मैं किसे ना किसे त पगत सिंग दी तस्वीर लेके बड़े चानाल नाच रहा सी ओ वो शहीद पगत सिंग नू आपना गुरु मानदा सी ओ करतार सिंग सराबे अते शहीद मदनलाल तेंगरे दी कुर्बानी तो भी बहुत प्रबावित सी एन शहीदा वांगी उसने मानवेच भी इनकलाबी ठाठा मारन लग प्यासी उन्हें थे दस्या गया भी एजड़ा साका होया जलिया मला बाता इस तो कोई 13 13 साल पी छोद्दम सिंग्नों किसीने कश्मीर देविच देखिया थे ओ मानदे सी पगत सिंग अपना गुरु ते उना ने हाथ ते बिच पगत सिंग दी तस्वीर ल बहुत प्रबावित होई सी प्रबावित चीजे मतलब मन विच छूले आ सी मन विच बैठ गे सी ये सारे लोग होना थे ठीक है ते एना शहीदा मांगी होना थे मन्दे विच इनकलाब यानि बगावत करन जड़ा जोश सी ओहो ठाठा मार रहे सी भी मैं भी एना लोका अपने देश दे लिए कुछ न कुछ करना है अपने देश दे लोकाली कुछ न कुछ जरूर करना है क्योंकि उस ताइम अंग्रेजी हकोमत साढ़े ते राज करना ही सी उद्दम सिंग अपने मन्दी गल किसे नो कट वाधी दस दा सी ओहो बिना किसे नो कश्मीर छड़के इंगलेंड चला की ने लाग था सिवन porter इट जलियाे वाले bag of saak çevre उस्नु चैन नहींा झी से लाट या थी वो आपने मंदी गल कट वाल किसे नू डस दे थी ते ते वो एकदाम मी बिना किसे नू से कश्मीर ती इंगलेंड चले गए ते इदना लाग था सिवन मतलब ना जलियाम वाला बाग, जिड़ा साक्ता उत्ते वाप परे आ झाल अगा लृब जलियाएं वाले बाग विच होए कतले आम हैं ते असल जमिवार सर, मााइकल उद्वायर कोलों बदला लेना चाहन दे सीिए जीनने उत्व कतले आम कराया झीजिए उगो उस विधानाा नो एही सी विए उठे जाके जिससे बढ़े ने इन्हा साथ कावाप प्रया मतरब इन्हा कतले आम कहता मैं उनुह खतम करना थे व बंदेनों खतंगारन तीट रहे ने सीवियो बंदा के वह हांता थाजे ते मैं उनुह मार दमा ताक्य कर्तों काथ मेरी आत्मानु ता शांती मिले इनना दुख दर्द मिरे लुका ने जर्या है अगे आखीर 1940 इस्वी विच एक दिन उद्दम सिंग नू पता लगा कि माइकल उडवायर एक मीटिंग विच पाख लगेगा उद्दम सिंग नू एक सुनेरी मौका जापया वो किसे ना किसे तरह मीटिंग विच पहुंच किया जे मीटिंग खतम ही होई सी कि उसने अपना लुक्या होया पस्तौल कड़िया ते माइकल उडवायर नू बोलिया मारके खतम कर देता देरते दस्या गया है वी अखीर दे व उनू खतम किता जा सकता है ते वो किसे ना किसे तरीके देनाल मीटिंग विच पहुंच गये ते अजे वो मीटिंग खतम होई सी कि उद्दम सिंग ने अपना लुक्या होया जड़ा पिस्तौल नू बाहर कर देया ते उस बंदे ते गोलिया जिनिया ने वहो ताख देती है सी जे ओ चांदा तहोर अंग्रेजा नू मार के उत्थो पाच साग्दा सी इस कटनानल इना सेहम चा गया कि पुलिस इंस्पेक्टर ने भी उद्दम सिंग नो डार्दया डार्दया गिरफतार की ता ते थे दस्या गया भी जद उन्हें उड़ाय नू मार जिता ता अपने अपने आपनों बचानली उत्थो पज़े नी सगों उत्थे डटे रहे खड़े रहे हलाकि उन्हा कोई होर गोलियां भी सिगिया ते चाकू भी सिखा जे उचांदे ते उड़ाय नू मार के उह जिन्ने भी अंग्रेज हैं कि उन्हा तो बद्दा ले सांदे सी उन्हा नू हमत सी ठीक है कि और कुछ नहीं नुकसान पहुचाना चांदे इस साके दा इस कटना दा देख के नजारा लोग जड़े ने उत्थे एन्ने ज्यादा सहम गए एन्ने ज्यादा डर गे कि जिस इंस्पेक्टर नो गिरफतार कीता उन्हें भी डार डार के उन्हों गिरफतार क अगे ओदम सिंग नो इस काल दी कोई चिंता नहीं सी कि इस कटना बदले उसनों की सजा मिलेगी मुकदमा चलिया था उसने अपने बचाली कोई वकील नी किता उसने बड़ी दिलेरी नाल ब्यान दिंदियां के हा मैं माइकल उडवायर नो मार के देश दी खातर अपना फर इनकलाब देनों इसे जुरम बदले फासी दी सजा दिती गई थे दस्या गया है वी उद्दम सिंग नो इस गाल दी कोई टेंशन नी सी कोई चिंता नी सी वी एक करंतों बाद उन्हानों फासी दिती जाएगी है ना ओं कहन दे भी जद जज ने जद कोड़ दे मिचे केस च फासी थे बेशक लटका दो मैं उन्हों चंगा ही समझांगा ठीके थे इस महान सुर्मे नो उस तो बाद इस जुरम दे बदले फासी दी सजा दिती गई आगे चाल दे हैं कुछ गल्ला गसियां गई हैं कुछ होड याद रखण योग गल्ला है गिया ने पहली गल शहीद उद्दम सिंग ता जनम 26 दिसंबर 1899 इसमीनु पेंट सुनाम जिला संग्रूर विच होया शहीद उद्दम सिंग ते पता सरदार टेहल सिंग अते माता श्रीमती नरायन कौर सन पहला शहीद उद्दम सिंग दना शेईड सिंग सी यती इम्खाने दाकल होन सम्योस दना बदल में उद्दम सिंग रख़या गया सी शहीद उद्दम सिंग शहीद पगत सिंग नो आपना गुरु मानदा सी अगे शहीद उद्दम सिंग नो 31 जुलाई उनीस सो चाली स्वीनों अंग्रेजाने लंडन च फासी देती अगे है गया पार्ट अभ्यास उड़ा पाग है गया जबानी आपा अभ्यास करना है तो चलू शिरू कर देया पहला प्रशन शहीद उद्दम सिंग दे पिता जी की काम कर दे सान उत्तर शहीद उद्दम सिंग पिता जी देल वे फाटर दे चौंकी दार्सान दुज्जा जलियां वाले बाग वे शहीद उद्दम सिंग ने की वेख्या सी उत्तर एत्ति शहीद उद्दम सिंग ने 500 बंदयानों आपनी अखी गोलिया नाल कुन्दे जान्दे वेख्या सी तीजा प्रशन शहीद बायर बारे कदोपता लगा उत्तर सन 1940 बिच चौत्था प्रशन शहीद उद्दम सिंग ने मुकद्मा चलनते 92 बिच की के हा इत्ते दिता है मैं उत्तर धौनु पता है आपका हुने पाठ पड़े उन्होंने की के हा सी शहीद उद्दम सिंग ने अपने 92 बिच के हा मैं आइकल उडवायर नुमार के देशती खातर अपना फर्स निभाया है इस लही मैं फासी हुते चूल जाना ही चंगा समझागा अगे एडा पाग है गया पाठ विच्चों हेच लिखे पैरे विच्चों दिते गए प्रशना दे उत्तर लिखो ए पारग्राफ है गया तुसी जुम्मेदार कोर्ण सी अत्तर लिखे है sir माइकल उडवायर दुज्ज्ञा प्रशन मीटेंग विच पोंच के शहीद उड़न सिंग ने की किता हि तेदा में उत्तर लिखे है मीटेंग विच पहुंच के उद्दम सिंग ने अपना लुकोया पस्तौल कटिया ते माइकल उड़ायर नू गौलिया मार के खतम कार देता तीजा प्रशन माइकल उड़ायर नू गौली मारन पिछों शहीद उद्दम सिंग ने की किता इदा उत्तर है माइकल उड़ायर नू गौली मारन पिछों शहीद उद्दम सिंग ने अपने बचा लई उत्तो पज्या नहीं सगो उत्ते ही डट्या खड़े आ रहा जो बहुत वड़ीगाल है अगे पार्ट विच आयोखे शब्दा दी बोल लिखत करवाई जावे तुसी आखे शब्जड़े हैगे ने वो बोल के लिख साकते हो फिर अथे रिते ने चरिशुद्ध शबद ने spelling mistake हैगी है तुसी टेक मारना जिमें इंग्लैंड एवे लिखी रहे जलियाँ वाला ए स्पेलिंग ठीक ने सुनहरी ए गिरफ्तार दे ए स्पेलिंग ने ते पस्तॉल दे आ स्पेलिंग ने ऐगे हापाइड मुहावनेया दे अर्थ समझो आते मुहावनेया ननुव्राकां विच वढ़टो PAL आपा समझ ने ए फिर इनन वाकां दे विच भी वढ़ताँगे जिमें पहला है गया है खूनी साक वापर्णा यानि वड़ी पदद दे कतलेयां होना तेर्थे मैं इदेली वाक्ट जेड़े हैं इने ओ भी लिखे हो इने जिवे मैं लिखे है जलियाँ वाले बाग विखे खुनी साका बापरिया दुझा चा वेच नचना बहुत खुश होना उद्धम सेंग शहीद पगत सेंग्दी तस्वीर लेके बड़े चा विचनाच रहा सी तीजा ताकविच रहना यानि दाल आूंड ली त्यार रहना शहीद उद्धम सेंग उडवाय दे कतल करन दी ताक विच रहन दा सी चौथा, फांसी होते चूल जाना, अपनी जान वार देना, शहीद उद्दम सिंग देश दी खातर फांसी होते चूले जाननों त्यार सी, अगे चाल दिया, ठीक शबत चुनके खाली थामा परो, यानि fill-in-the-blanks जेडे ने, वह आपाय थे, पारने हैगे ने, ते मैं fill-in-the-bl लैंक दा हेगा, उद्दम सिंग रेलवे फाटक दे चौंकीदार दा पुत्ता सी, दुझा, अम्रिच सर्वेट जलिया वले बाग दा खुनी सा कावापरिया, तीचा, उद्दम सिंग दे मानुते इस कतले आम दा बड़ा डुंगा असर पया, ससा, इंग्लेंड विच ओहो उद्वायर नो कतल करन दी ताक विच ही रेंदा सी, हाँ, मैं माइकल उद्वायर नो मार के अपने देश दीखा कर फर्स निबाया है, आगे है किसे पंच कौमी शहीदा दे ना लिखो ते मैं थे लिखते शहीद सेंडर्स लिखिया है, सरदार उद्दम सिंग, करतार सिंग अगला सवाल है, अपने स्कूल दे मुख अध्यापक या अध्यापक कानु स्कूल वेच दे रेना लाउन दा कारण दसनली अर्जी लिखो, ते अथे में अर्जी लिखी है, एप पॉर्मेट है अर्जी दा, तुसी अथे देख रहो हो, लाइन चड़ी हुए, लाइन नी चड़नी, ठीक है, जिब यह गयाप है गया न, आपका नहीं करना, चलो पाढ़लन दे हैं कि वे शुरू करनी है चिथी, एदे बिच सबतों पहले आपका लिखना है, सेवा विखे, उस्तों बाद जिन्हों आपका चिथी लिख रहे हैं न, हो सागदे थोड़े मुख अध आपका जी, फिर कॉमा पान है, फिर सरकारी, मिडल स्कूल कॉमा, पेंड केडा है, ओ अथे लेख लेओ, श्रीमान जी, सनीमर बेंती है कि आज मैं कारविश माता जी दे अचानक बिमार होन ते, ओना नू डॉक्टर कोल दिखा के दवाई लियाउन कारन स्कूल विच तीज पीरियड तो मगरोब पुझा हां, मेरे माता जी कारविश कले हां, ते उना नू इस समय भी मेरे कारविश जरूरत है, पर मैं हिसाब दा चौथा ते अंग्रेजी दा सत्मा पीरियड नहीं इसी छड़ने चाऊंदा, इस करके मैं स्कूल आ गया, हां, किर्पा करके इस देर मैंनू कोई जुर्माना ना लाया जावे, ते नाल ही मैंनू अगले पीरियड पढ़न दी आग्या दिती जावे, तानवाद सहित, आप दा आग्या कारी मिती लिखोंगे, फिर तुसी अपना ना रोल नंबर ते क्लास पंजबी जो भी हैंगे, ए, बी, सी, ओ दिखोंगे, ते एसी की अज़ती क्लास में उमीद कर दें, इस पार्टे प्रिशन उतर थो नो समझा गए होंगे, जे वीडियो बदिया लगी था चानल नो लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना ना पुलियो, आप फेर मिलांगे, तिल देन, टेक केर, बाई बाई